Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो यहाँ पे आप लोग के लिए एक अच्छी खुशखबरी है, C S I R central electrochemical research institute की तरफ से आप लोग के लिए परमानेंट वैकेंसी पब्लिश की गई है। एक्चुअली में ये बहाली तो अगस्त में ही निकला था, लेकिन इस फॉर्म को फिर से रीओपन किया गया है। अभी तक जो I T I student इस फॉर्म को नहीं फिल किए हैं वो लोग फिल कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग अगर फ्रेशर भी कैंडिडेट है तो फॉर्म के लिए आप लोग एलिजिबल है। वीडियो को अंत तक देखिएगा, मैं आप लोगों को कंप्लीट नोटिफिकेशन प्रोवाइड करूँगा। थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा लेकिन आप लोग के लिए बेटर रहेगा। तो देखिए, ये फॉर्म आप लोग को ऑनलाइन आवेदन करना है, देन आप लोग को ऑफलाइन मोड में भी भेजना है फॉर्म भर करके। तो देखिए, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप लोग सबसे पहले मेरे वेबसाइट पे चले आइएगा, ठीक है। ITI Education dot com करके है, मैं अभी पेज वो दिखा देता हूँ। तो देखिए, इस तरह का वेबसाइट है W W dot I T education dot com. तो देखिए, ये मैंने पहले ही बताया था, ये अगस्त में ही बहाली निकला था, तो मैं उस समय भी वेबसाइट पे डाला था। तो मैं इसके इसको फिर से अपडेट कर दिया हूँ, बस इसमें डेट चेंज कर दिया हूँ। बाद बाकी आप लोग को यहाँ से लिंक भी मिल जाएगा, पीडीएफ भी मिल जाएगा, C S I R C E R I recruitment. तो मेरे वेबसाइट पे चले जाइएगा, इस पर आप लोग लिंक ओपन करके अप्लाई कीजिएगा। अब चलिए, मैं आप लोग को फुल नोटिफिकेशन के साथ में मैं आप लोग को सारा डिटेल एक एक करके बताता हूँ। तो गाइज़, ये देख पा रहे ये डिपार्टमेंट आप लोग का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है। आ, ये आप लोग का council of scientific and industrial research के अंतर्गत है। ये फॉर्म आप लोग का लास्ट डेट रहेगा तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक फॉर्म को ऑनलाइन आवेदन करेंगे, और जो ऑफलाइन मोड में हार्ड कॉपी भेजना है वो आप लोग का पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस तक फॉर्म को भेज सकते हैं। टोटल जो पोस्ट है वो तेरह पोस्ट है, टेक्नीशियन का पोस्ट है, अलग अलग ट्रेड के लिए है। सीट यहाँ पे देखिए, टोटल तीन सीट जो है टेक्नीशियन का, ये है आप लोग का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वालों के लिए। टेंथ में 55% मार्क्स रहना चाहिए और आईटीआई पास रहना चाहिए आप लोग का इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देन आप लोग का है एज लिमिटेड, आप लोग साथ साथ में देखते चले जाइएगा। यहाँ पे जो अट्ठाईस साल ई डब्ल्यू एस के लिए, इकतीस साल ओ बी सी वालों के लिए, एस सी के लिए तैंतीस साल, और कैटेगरी वाइज आप लोग सीट यहाँ पे देख लीजिएगा। फिर यहाँ पे देख पा रहे होंगे टेक्नीशियन का यहाँ पे एक सीट है, यहाँ ये आप लोग का वायरमैन का है, टेंथ में 55% और वायरमैन आईटीआई रहना चाहिए। यहाँ पे टोटल तीन पोस्ट है, सॉरी दो पोस्ट है टेक्नीशियन का। यहाँ पे आप लोग का जो है मैकेनिक ट्रेड वालों के लिए टेंथ में 55% मार्क आईटीआई पास रहना चाहिए। देन जो टेक्नीशियन का है यहाँ पे फिटर के लिए टोटल तीन सीट है, और कैटेगरी वाइज आप लोग सीट देख लीजिए। एज लिमिटेड यहाँ पे आप लोग दिख रहा होगा, यहाँ पे भी टेंथ और I T I fifty five percent mark रहना चाहिए। यहाँ पे टेक्नीशियन एक सीट है, यहाँ पे मशीनिस्ट वालों के लिए है, यहाँ पे भी एक सीट है, ये वेल्डिंग वेल्डिंग ट्रेड वालों के लिए है, कोपा के लिए एक सीट है, और कुकरी और फूड प्रोडक्शन वालों के लिए एक सीट है। ये शॉर्ट नोटिस है, इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं है, और जो स्टार्टिंग में नोटिस किया गया था उसमें सारा जानकारी दिया गया है सिलेक्शन प्रोसेस फीस के बारे में। तो मैं वही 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 नोटिस अभी खोलता हूँ और सारा डिटेल दिखाता हूँ। पीडीएफ वगैरह के लिए Telegram पे जुड़ जाइएगा, साढ़े छः हज़ार से ज़्यादा कैंडिडेट जुड़ चुके हैं वहाँ पर, सारा अपडेट मैं टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराता हूँ।
तो देख पा रहे होंगे ये स्टार्टिंग में जो नोटिस रिलीज हुआ था अगस्त के महीने में वो वाला है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सैलरी के बारे में जो है वो आप लोग का ग्रॉस सैलरी अट्ठाईस हज़ार दो सौ सोलह रुपया बनेगा। लेवल टू का सैलरी बनेगा, बेसिक आप लोग का उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपया रहेगा। यहाँ पे जो फीस जो लग रहा है वो पाँच सौ रुपया लग रहा है, वो नेट बैंकिंग के थ्रू आप लोग को करना होगा। आ, मैं दिखा देता हूँ किसके नाम से नेट बैंकिंग करना है। एज रिलैक्सेशन आप लोग को मिल जाएगा as per government of India के रूल्स के अनुसार। तो देखिए नेट बैंकिंग आप लोग को इसमें करना है पाँच सौ रुपया का। यहाँ पे अकाउंट होल्डर नेम देख पा रहे होंगे, इस तरह का है, स्विफ्ट कोड है, एम सी I R है, तो इस तरह का आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो देन आप लोग जो आप लोग ऑनलाइन आवेदन कीजिएगा वो जो एप्लीकेशन निकलेगा उसको प्रिंट आउट कर लेना है और सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट लगा करके आप लोग को हार्ड कॉपी में आप लोग को भेज देना है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे कहाँ पे भेजना है, the controller of administrator C S I R central electrochemical research institute Karaikudi Tamil Nadu, ये भेज देना है। ये पुराना नोटिस है तो डेट दे के घबराइएगा बिल्कुल नहीं, ठीक है। और यहाँ पे और कुछ बस वही मैं सिलेक्शन प्रोसेस एक बार बता देता हूँ क्या सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है टेक्नीशियन वालों के लिए। तो देखिए आप लोग का कंप्यूटर पे होगा या ओ एम आर पे होगा, दोनों में से अभी क्लियर नहीं है। हिंदी इंग्लिश में क्वेश्चन रहेगा, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेगा, दो घंटे तीस मिनट का समय मिलेगा। पेपर वन में आप लोग का मेंटल एबिलिटी टेस्ट रहेगा, पचास क्वेश्चन और टोटल मैक्सिमम सौ नंबर का रहेगा। यहाँ पे कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं, नहीं रहेगा। पेपर टू में आप लोग का पच्चीस क्वेश्चन जीए का क्वेश्चन, पच्चीस क्वेश्चन आप लोग का इंग्लिश का, पचहत्तर नंबर आप लोग का मैक्सिमम मार्क रहेगा, सही उत्तर के मतलब कि तीन तीन मार्क्स का रहेगा। और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग आप लोग का एक रहेगा, यानी कि एवरी आप जो रॉन्ग उत्तर दीजिएगा तो निगेटिव कर जाएगा। पेपर थ्री जो होगा वो पचास सिर्फ टेक्निकल का रहेगा, डेढ़ सौ मार्क्स का आप लोग का पूछा जाएगा। यहाँ पे वन निगेटिव मार्किंग रहेगा। देन शायद आप लोग का स्किल टेस्ट का भी इसमें प्रावधान है, समथिंग इसमें लिखा भी गया है। तो जो कैंडिडेट अभी तक फॉर्म नहीं फिल किए हैं आप लोग फिल कर सकते हैं। मैं पीडीएफ और Telegram पे ऑलरेडी अवेलेबल है, मैं हो सके तो फिर से मैं भेज दूंगा, तो मेरे वेबसाइट पे चले जाइए, फॉर्म को भर सकते हैं। धन्यवाद।